आज बिना मावा का gajar ka halwa बनाएँगे, इतना टेस्टी यमी कि आप यकीन नहीं करेंगे कि बिना मावा का इतना टेस्टी halva बन सकता है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर एक के जी गाजर लिया है, तो इसे सबसे पहले छील लेंगे। छीलने के बाद इसे हम धो लेंगे अच्छे से गाजर को। अगर आप छीलना नहीं पसंद करते हैं तो आप इसे पहले अच्छे से धो लें घिस कर, फिर इसे आप कद्दूकस करें। तो हम इसे पहले छील लेते हैं गाजर को, और गाजर में जो पीछे जड़ वाले भाग है उसे हम चाकू से काट कर अलग कर देंगे और थोड़ा सा ऊपर से भी काट देंगे। और इसे छीलने के बाद हम पूरी तरह से इसे धो लेंगे, पानी में डालकर इसे अच्छे से मसल कर धो लेंगे फिर से एक बार। और इसे हम थाली में रख लेते हैं। और अब हम इसे कद्दूकस करेंगे। तो कद्दूकस करने वाले की मदद से इसे हम कद्दूकस कर लेंगे। तो मोटे वाले से करें कद्दूकस या पतले वाले से करें, तो मोटे वाले से इसे कद्दूकस करेंगे, मोटे वाले से जल्दी कद्दूकस हो जाता है। तो इस तरह से हम कद्दूकस कर लेंगे तो पंद्रह से बीस मिनट में कद्दूकस हो जाएँगे। ज़्यादा समय नहीं लगते हैं क्योंकि एक के जी ही गाजर है। अगर ज़्यादा gajar ka halwa बना रहे हैं तो आपका समय कद्दूकस करने में थोड़ा ज़्यादा समय लगेगा। तो इस तरह से हम कद्दूकस कर लेंगे। हमने पूरे गाजर को कद्दूकस कर लिया है इस तरह से। और कद्दूकस कर कर जो halva बनती है बहुत यमी टेस्टी लगती है। और लोग बिना कद्दूकस किए बनाते हैं कुकर में, कढ़ाई में, तो वो ज़्यादा यमी नहीं लगती है। कद्दूकस कर कर बनाएँगे halva तो बहुत यमी लगेगा। और अब कढ़ाई में हम इसमें दो चम्मच देसी घी डालेंगे। halva देसी घी में ही बनाए तो बहुत यमी टेस्टी बनेगी। और इसे घी को गर्म हो जाने पर कद्दूकस किया हुआ गाजर डाल दीजिए इसे। तो हमने पूरा गाजर डाल दिया है और अब इसे हम मिला लेंगे घी में। इसे चलाते हुए हम इसे पंद्रह से बीस मिनट तक इसे हम भूंजेंगे। और जैसे जैसे गाजर भूंजेगी इसकी कलर चेंज होते जाएगी और गाजर में जितना भी पानी होगा, मॉइस्चर वो पूरे सूख जाएँगे और हलवे में सोंधापन आएगा। गाजर को इस तरह से भून कर बनाने में बहुत यमी टेस्टी लगता है। आप एक बार इस तरह से ज़रूर बनाइएगा फ्रेंड्स, बहुत यमी टेस्टी लगेगा halva बिना मावा का। ये भूनते हुए पंद्रह से बीस मिनट हो गया है। तो अब इसमें हम दूध डाल देंगे। तो दूध हम यहाँ पे फुल फैट क्रीम वाले दूध लिया है, मलाई के साथ डाल दिया है। एक लीटर दूध है, जो चाय कॉफ़ी के लिए दूध लेते हैं वही दूध है। बस अब गाजर और दूध को अच्छे तरह से हाई फ्लेम पर इसे उबलने देते हैं जब तक कि पूरी तरह से दूध सूख ना जाए। तो दूध दस मिनट में सूख गए हैं, हाई फ्लेम पर इसे हम सुखा लिए हैं। तो अब इसे हम टेस्ट अकॉर्डिंग चीनी डाल देंगे।
यहाँ पे चीनी हमने तीन टेबल स्पून लिया है और चीनी कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने टेस्ट अकॉर्डिंग। और इसे हम सुखा लेंगे पूरी तरह से चीनी डालने पर हल्का सा पानी जैसा हो जाता है halva, तो इसे हम और सुखा लेंगे और इसमें डाल देंगे ड्राई नट्स। तो यहाँ ड्राई नट्स में लिया है काजू और बादाम और हल्के सी किशमिश। आप अपना पसंद से ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं कम ज़्यादा। और थोड़ा सा मैंने डाल दिया है इलायची, चार से पाँच इलायची का दाना कूट कर इसे हम डाल दिए हैं फ्रेश हरी इलायची को। बहुत बढ़िया यम्मी से इसे इलायची की खुशबू आएगी हलवे में और इसका टेस्ट और बढ़ जाएगा। इसे हम भूनेंगे और इसे हम पाँच से छः मिनट तक हलवे को और भूनेंगे, जब तक कि ये पूरी तरह से gajarka halwa पूरी तरह से सूख न जाए दूध। इसमें हल्का सा मॉइस्चर लग रहा है तो इसे हम और सुखा लेते हैं दो से तीन मिनट। तो halva पूरी तरह से सूख गया है, देख रहे हैं। तो अब इसे हम बाउल में सर्व करेंगे। देखिए कितने यमी टेस्टी बना है और इससे कलर भी कितना बढ़िया आया है इस तरह से। और ऊपर से ड्राई फ्रूट से सजा देंगे हल्का सा। और ये बहुत ही यमी बना है। आप इसे तीन से चार दिन तक खा सकते हैं बिना फ्रीज का रख कर, ख़राब नहीं होती है। जब भी खाना हो तो आप ओवन में या गैस पे आप इसे गर्म करें और एंजॉय करें। बहुत यमी sweet dessert तैयार है। अब बिना मावा का बहुत यमी लगेगा। आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करिएगा इस तरह से।